नमस्कार, आप सबका स्वागत है इस कक्षा में। आशा है आप सब अच्छे होंगे। आज जो कविता हम पढ़ने वाले हैं वह मन को अति प्रसन्नता देने वाली है। यह एक छोटे बच्चे के बारे में है। आपने अक्सर छोटे बच्चों को देखा होगा, कितने निश्चल, साफ मन के होते हैं। दुनियादारी से उनका कोई लेना देना नहीं, उन्हें सब लोग, सब चीज़ें, सब कुछ अच्छा लगता है। और जब कोई छोटा बच्चा किसी को देखकर मुस्कुराता है तो वापस मुस्कुराए बिना कोई भी व्यक्ति रह नहीं सकता। उनकी मुस्कुराहट ऐसी होती है जो कि बड़े से बड़े दुख को भी कम करने में सक्षम है। साथ ही आपने ये भी देखा होगा कि एक छोटा बच्चा हमेशा अपनी माँ के इर्द गिर्द घूमता रहता है। उसकी पूरी दुनिया उसकी माँ ही होती है। माँ के अलावा उसे दुनिया से और कुछ चाहिए भी नहीं होता। माँ उसका लालन पालन करती है, उसे भोजन खिलाती है, उसे सुलाती है और उसके साथ खेलती तक भी है। यह कविता आपकी दसवीं की पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग दो का छठा पाठ है। कविता का नाम है यह दंतुरित मुस्कान और इसके रचयिता हैं Nagarjun. Nagarjun जी छायावादोत्तर के कवि हैं, अर्थात छायावाद के बाद के कवि हैं। इन्हें जन कवि अर्थात जनता के कवि और आधुनिक कबीर भी कहा जाता है। इन्हें जन कवि कहे जाने का कारण है कि इन्हें लोक जीवन से गहरा सरोकार रहा और भ्रष्टाचार, राजनीतिक स्वार्थ व समाज की पतनशील स्थिति के प्रति अपने साहित्य में वे विशेष रूप से हमेशा ही सजग रहे। ये व्यंग्य में भी माहिर हैं, इसलिए इन्हें आधुनिक कबीर भी कहा जाता है। छायावाद के दौर के बाद के ये एक अकेले ऐसे कवि हैं जिनकी कविता गांव के चौपालों के साथ-साथ साहित्यिक दुनिया में भी समान रूप से लोकप्रिय रही। इसीलिए वे वास्तविक अर्थों में जन कवि हैं। इस कविता में इनकी भाषा खड़ी बोली है और साथ-साथ संस्कृत के शब्दों का प्रयोग भी देखने को मिलता है। इस कविता में कवि ने प्रश्न शैली का प्रयोग किया है और साथ ही अनेक सुंदर बिंबों और अलंकारों का भी प्रयोग किया है। आपने पाठ चार आत्मकथ्य कविता में भी बिंबों का सुंदर प्रयोग देखा था।
इनका साहित्य में योगदान भी अपूर्व है। इनकी प्रमुख काव्य कृतियाँ हैं युगधारा, सतरंगी पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, तुमने कहा था, पुरानी जूतियों का कोरस, आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने, और मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा। कविता के साथ साथ Nagarjun ने उपन्यास और अन्य गद्य विधाओं में भी लेखन किया। उनका संपूर्ण कृतित्व Nagarjun रचनावली के सात खंडों में प्रकाशित है। साहित्यिक योगदान के लिए उन्हें अनेक पुरस्कारों से सम्मानित किया गया, जिनमें प्रमुख हैं हिंदी अकादमी पुरस्कार, दिल्ली का शिखर सम्मान, उत्तर प्रदेश का भारत भारती पुरस्कार एवं बिहार का राजेंद्र प्रसाद पुरस्कार। उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मैथिली भाषा में कविता के लिए प्रदान किया गया था। प्रस्तुत कविता यह दंतरित मुस्कान कवि ने एक छोटे बच्चे की मनोहारी मुस्कान देखकर लिखी है। ये मुस्कान जो सभी के मन के घाव भर देती है, उसे कवि ने कविता के अनेक रंगों के माध्यम से प्रकट किया है। कवि का मानना है कि इस सुंदरता में ही जीवन का संदेश है। इस दंतुरित मुस्कान की मोहकता तब और बढ़ जाती है जब उसके साथ नजरों का बांकपन भी जुड़ जाता है। आइए बढ़ते हैं कविता की ओर। इस कविता में एक छोटे बच्चे की छोटे-छोटे दांतों वाली मुस्कान का जिक्र है, जो कि आठ से बारह महीने का रहा होगा, क्योंकि छः से आठ महीने की आयु में ही बच्चों के दांत आने शुरू हो जाते हैं। कवि क्योंकि बहुत ही घुमक्कड़ स्वभाव के थे और लंबे समय बाद घर लौटे थे, उस समय उनका शिशु दस से ग्यारह महीने की उम्र का है। कवि ने उसे पहली बार देखा है। कवि जब उसकी मुस्कान देखता है तो उसे उसके छोटे-छोटे दांत भी नजर आते हैं। तो इसी मुस्कान पर मोहित होकर कवि ने अपने मन के भावों को इस कविता में प्रकट किया है। तो आइए कविता शुरू करते हैं। यह दंतुरित मुस्कान, तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान। धूली धूसर तुम्हारे ये गात, छोड़कर तालाब मेरी झोंपड़ी में खिल रहे जलजात। परस पाकर तुम्हारा ही प्राण, पिघल कर जल बन गया होगा कठिन पाषाण। छू गया तुमसे कि झरने लग पड़े शेफालिका के फूल, बांस था कि बबूल। तुम मुझे पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे अनिमेष। थक गए हो, आंख लूं मैं फेर।
क्या हुआ यदि हो सके परिचित न पहली बार? यदि तुम्हारी माँ न माध्यम बनी होती आज, मैं न सकता देख, मैं न पाता जान। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान। धन्य तुम, माँ भी तुम्हारी धन्य। चिर प्रवासी, मैं इतर, मैं अन्य। इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क? उंगलियाँ माँ की कराती रही हैं मधुपर्क। देखते तुम इधर कनखी मार, और होती जबकि आँखें चार। तब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी ही छवि मान। कितनी सुंदर कविता है बच्चों, आइए एक बार फिर से कविता पढ़कर इसका आनंद लेते हैं। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान। धुली धूसर तुम्हारे ये गात, छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रहे जलजात। परस पाकर तुम्हारा ही प्राण पिघलकर जल बन गया होगा कठिन पाषाण। छू गया तुमसे कि झरने लग पड़े शेफालिका के फूल, बाँस था कि बबूल। तुम मुझे पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे अनिमेष, थक गए हो, आँखें लूँ मैं फेर। क्या हुआ यदि हो सके परिचित न पहली बार, यदि तुम्हारी माँ न माध्यम बनी होती आज, मैं न सकता देख, मैं न सकता जान। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान। धन्य तुम, माँ भी तुम्हारी धन्य, चिर प्रवासी, मैं इतर, मैं अन्य। इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियाँ माँ की कराती रही हैं मधुपर्क। देखते तुम इधर कनखी मार, और होती जबकि आँखें चार, तब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी ही छवि मान। आइए अब हम कविता के भाव सौंदर्य पर चर्चा कर लेते हैं। कवि कहते हैं, तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान। यहाँ पर कवि कहता है, तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान। यहाँ पे मृतक शब्द से कवि ने बहुत सुंदर बिंब का प्रयोग किया है। कवि बच्चे को संबोधित करके कहता है कि यह तुम्हारी दंतुरित मुस्कान अर्थात छोटे-छोटे दांतों वाली मुस्कान मृतक में भी, एक मरे हुए में भी जान डाल सकती है।
मुर्दा के शरीर में भी जान फूंक सकती है। अर्थात यह तुम्हारी मुस्कान जीवन का संदेश देती है, जीने के लिए प्रेरित करती है। फिर कवि कहता है, धूली धूसर तुम्हारे ये गात, छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रहे जलजात। यहाँ पर फिर कवि ने तालाब के रूप में एक सुंदर बिंब का प्रयोग किया है। कवि कहता है, धूली धूसर तुम्हारे यह गात, अर्थात धूल मिट्टी से भरा हुआ तुम्हारा ये शरीर। बच्चा जब मिट्टी में खेलता है तब उसका शरीर धूल से भर जाता है। धूल से भरे उसके शरीर को देखकर कवि कहता है, तुम्हें यहाँ मेरे घर में देखकर मुझे ऐसा लग रहा है जैसे किसी तालाब को छोड़कर जलजात यानी जल से उत्पन्न कमल का फूल मेरे घर के अंदर खिल गया है। कवि बच्चे की कोमलता की तुलना कमल के फूल से कर रहा है। तालाब को छोड़कर तुम मेरी झोपड़ी में खिलने वाले कमल हो। अगली पंक्तियाँ देखिए। परस पाकर तुम्हारा ही प्राण पिघलकर जल बन गया होगा कठिन पाषाण। कवि कहता है कि जिस तालाब में तुम खिले थे, वह पत्थर का तालाब तुम्हारा स्पर्श पाकर पिघल गया होगा। कवि के कहने का तात्पर्य है कि बालक की मुस्कान इतनी दिल को खुश करने वाली है कि कोई पत्थर हृदय व्यक्ति भी पिघले बिना नहीं रह सकता। सबके मन पर बच्चे की सुंदरता और बच्चे की मुस्कान का ऐसा प्रभाव पड़ता है कि भावहीन मनुष्य भी भावों से भर जाता है, उसके हृदय के अंदर भावों का संचार हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कवि कह रहे हैं, छू गया तुमसे कि झरने लग पड़े शेफालिका के फूल, बाँस था कि बबूल। बाँस और बबूल फिर से बिंब का प्रयोग है और शेफालिका के फूल भी। कवि कहते हैं कि बच्चे की मुस्कान इतनी निश्चल, इतनी मनमोहक है कि उसको देखने पर और बच्चे को स्पर्श करने पर बाँस जैसे सख्त और बबूल जैसे कांटे वाले पेड़ पर भी ऐसे लगता है जैसे शेफालिका के फूल उनसे झड़ने लग पड़े हैं। अर्थात बहुत ही शुष्क स्वभाव वाला व्यक्ति भी प्रसन्न हुए बिना नहीं रह सकता। उसी प्रकार बच्चे की मुस्कुराहट कवि के नीरस मन में भी सुख, आनंद और वात्सल्य रस का संचार कर गई। शेफालिका के फूल एक विशेष प्रकार के फूल होते हैं जिन्हें पारिजात या हार सिंगार भी कहा जाता है और माना जाता है कि यह फूल समुद्र मंथन के समय निकला था, जिसे स्वर्ग के राजा इंद्र ने अपने बगीचे में लगा लिया था और बाद में इसे धरती पर लाया गया। अगली पंक्तियाँ देखिए।
तुम मुझे पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे अनिमेष, थक गए हो, आँखें लूँ मैं फेर। इन पंक्तियों में कवि कहता है कि बच्चा अपलक उसे देख रहा है, जैसे अजनबी व्यक्ति को अक्सर बच्चे देखते हैं। कवि बहुत दिनों बाद अपने घर लौटा है तो बच्चा उसको पहचान नहीं पा रहा है। तो वह बच्चे से कहता है कि तुम मुझे पहचान नहीं पाए हो और मुझे अपलक, बिना पलक झपकाए देखते ही जा रहे हो, तो क्या तुम इस प्रकार देखते देखते थक गए हो? मैं अपनी आँखें फेर लूँ, दूसरी तरफ चेहरा कर लूँ? कवि कहता है कि वह बच्चे की सुविधा के लिए अपना चेहरा घुमाकर दूसरी तरफ देखने लगेगा। अगली पंक्तियाँ हैं, क्या हुआ यदि हो सके परिचित न पहली बार, यदि तुम्हारी माँ न माध्यम बनी होती आज, मैं न सकता देख, मैं न पाता जान, तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान। इन पंक्तियों में कहा गया है कि क्या हुआ यदि हम पहली बार मिलने पर एक दूसरे से परिचित नहीं हो पाए। कवि कहते हैं कि मैं तुम्हारी माँ और तुम्हारा आभारी हूँ। यदि तुम्हारी माँ हमारे बीच में माध्यम न बनती, यदि वह मुझे तुमसे न मिलाती, तो मैं तुम्हें जान ही नहीं पाता, तुम्हारी इस दंतुरित मुस्कान को देख न पाता। इसलिए तुम्हारी माँ का मैं बहुत बहुत आभारी हूँ। अगली पंक्तियाँ हैं, धन्य तुम, माँ भी तुम्हारी धन्य, चिर प्रवासी मैं इतर, मैं अन्य। कवि कहते हैं कि तुम और तुम्हारी माँ दोनों ही धन्य हो। माँ ने ही तुम्हारा लालन पालन किया है, मैंने तो तुम्हारे लिए कुछ नहीं किया। मैं तो इतने समय बाहर रहा तो तुम्हारे लालन पालन में मेरी कोई भागीदारी नहीं रही। फिर कवि कहते हैं, इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियाँ माँ की कराती रही हैं मधुपर्क। मैं तुम्हारे लिए अतिथि हूँ, अजनबी के समान हूँ, मेरा और तुम्हारा अब से पहले कोई संपर्क ही नहीं रहा। कवि बच्चे से कहते हैं कि अभी तक तुम्हारी माँ की उंगलियाँ ही तुम्हें मधुपर्क खिलाती रही हैं। मधुपर्क का अर्थ है पंचामृत, जो कि दूध, दही, देसी घी, पानी और शहद से बनता है और छोटे बच्चों को खिलाया जाता है। कवि कहता है कि तुम्हारी माँ ने बहुत ही प्रेम से अपने स्नेह का पान करवाते हुए तुम्हारा पालन किया है।
अगली पंक्तियाँ हैं, देखते तुम इधर कनखी मार, और होती जबकि आँखें चार, तब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी ही छवि मान। इन पंक्तियों में बच्चा माँ की गोद में है और कवि कहता है कि जब तुम मेरी ओर तिरछी निगाह से अपनी कनखियों से देखते हो और हम दोनों की आँखें मिलती हैं तो तुम मुस्कुरा देते हो और तुम्हारी ये छोटे-छोटे दांतों वाली मुस्कान मुझे बहुत सुंदर लगती है। छोटे बच्चों की जो मुस्कान होती है वह बहुत ही मधुर और निश्चल होती है और इनमें अगर उनकी आँखों का बांकपन भी जुड़ जाता है तो इसमें चार चाँद लग जाते हैं। कविता पढ़ चुकने के बाद आइए अब कुछ प्रश्नों द्वारा पाठ में आई बातों को दोहरा लेते हैं। सबसे पहले करते हैं कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न। पहला प्रश्न है, यह दंतुरित मुस्कान, इसका क्या अर्थ है? विकल्प सुनिए, बच्चे की मुस्कान, बच्चे की माँ की मुस्कान, दोनों की मुस्कान या बच्चे की छोटे-छोटे दांतों वाली मुस्कान। सही उत्तर बताइए। सही उत्तर है, हाँ जी बताइए, बच्चे की छोटे-छोटे दांतों वाली मुस्कान। यह उत्तर सही है। दूसरा प्रश्न, कवि के अनुसार बच्चे की मुस्कान में क्या विशेषता है? उत्तर के लिए विकल्प हैं, किसी का भी दिल जीत लेती है, या मृतक में जान डाल देती है, या पत्थर को पिघलाकर पानी बना देती है, या फिर उपर्युक्त सभी। बताइए आपका सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है उपर्युक्त सभी, क्योंकि ऊपर कहे गए सभी वाक्य सही हैं। अगला प्रश्न, धूली धूसर का क्या अर्थ है? उत्तर के लिए विकल्प हैं धूल या फिर मिट्टी या मिट्टी से सने हुए या गीली मिट्टी। बताइए सही अर्थ क्या होगा? सही अर्थ है मिट्टी से सने हुए। चौथा प्रश्न, जलजात, इस शब्द का क्या अर्थ है? उत्तर के लिए विकल्प सुनिए, कमल, बादल, गुलाब या नदी। बताइए जलजात का क्या अर्थ होता है? जलजात का अर्थ है कमल। पांचवा प्रश्न देखिए, आँखें चार होना, इसका क्या अर्थ है? ये मुहावरा कवि ने कविता में प्रयोग किया है, इसका अर्थ बताइए। उत्तर के लिए विकल्प सुन लीजिए, आँखें चुराना, आँखों से आँखें मिलना, आँखें फेरना या आँख बंद कर लेना। बताइए कौन सा विकल्प सही होगा? सही विकल्प है आँखों से आँखें मिलना। अगला प्रश्न सुनिए। कवि बच्चे की माँ को धन्य क्यों कहता है? उत्तर के लिए विकल्प हैं, माँ के कारण ही वह बच्चे की मनमोहक मुस्कान देख पाया, या माँ उसके साथ हर वक्त रहती है, या माँ उसे खाना खिलाती है, या उपर्युक्त सभी। बताइए बच्चों, सही उत्तर क्या होगा? वह धन्य क्यों कहता है बच्चे की माँ को? क्योंकि माँ के कारण ही वह बच्चे की मनमोहक मुस्कान देख पाया। अगला प्रश्न है, बच्चे के स्पर्श से किन पेड़ों पर शेफालिका के फूल झड़ने लगे, ऐसा प्रतीत होता है? उत्तर के लिए विकल्प हैं सागवान और बबूल, दूसरा विकल्प शीशम और बबूल, तीसरा बाँस और बबूल, और चौथा विकल्प है बबूल और कैक्टस। बताइए सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है बाँस और बबूल। अगला प्रश्न, बच्चा कवि को कैसे देख रहा था? उत्तर के लिए विकल्प हैं तिरछी नजरों से, दूसरा टकटकी लगाकर, तीसरा आँखों में आँखें डालकर, और चौथा नजरें नीची करके। कौन सा विकल्प सही होगा? तिरछी नजरों से। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, कविता के कवि कौन हैं? बताइए किसने लिखी है ये कविता? उत्तर के लिए विकल्प हैं केदारनाथ अग्रवाल, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, Nagarjun या सुभद्रा कुमारी चौहान। बताइए किसने लिखी है कविता? Nagarjun. चलिए अब हम पाठ की कुछ मुख्य बातों पर चर्चा कर लेते हैं। यह प्रश्न सुनिए, बच्चे की दंतुरित मुस्कान का कवि के मन पर क्या प्रभाव पड़ता है? बताइए इसका उत्तर कैसे देंगे आप? बच्चे की दंतुरित मुस्कान का कवि के मन पर अत्यंत गहरा प्रभाव पड़ता है। कवि को बच्चे की मुस्कान बहुत ही मनमोहक लगती है, जो कि उसके अनुसार मृत शरीर में भी प्राण डाल देती है। अगला प्रश्न सुनिए, बच्चे की मुस्कान और एक बड़े व्यक्ति की मुस्कान में क्या अंतर है? बताइए क्या-क्या अंतर हो सकते हैं दोनों में? बहुत अंतर होता है। बच्चे और बड़े व्यक्ति की मुस्कान में ये सब अंतर हो सकते हैं।
पहला, बच्चे मुस्कुराते समय किसी खास मौके की प्रतीक्षा नहीं करते, जबकि बड़े मुस्कुराने के लिए खास वजह ढूंढते हैं। फिर बच्चों को मुस्कुराना अच्छा लगता है और उनका मुस्कुराना सभी को प्रभावित करता है, परंतु बड़ों का मुस्कुराना लोगों को प्रभावित नहीं कर पाता। इसके बाद बच्चों, एक बच्चे की हंसी में निश्चलता होती है, लेकिन बड़ों की मुस्कुराहट में कृत्रिमता होती है। उनकी मुस्कुराहट असली नहीं होती, नकली होती है। चलिए इस प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न है, कवि ने बच्चे की मुस्कान के सौंदर्य को किन-किन बिंबों के माध्यम से व्यक्त किया है? बताइए, इसका उत्तर क्या बताएंगे आप? कवि नागार्जुन ने बच्चे की मुस्कान के सौंदर्य को जिन बिंबों के माध्यम से व्यक्त किया है वे हैं मृतक में भी जान डाल देना, कमल का तालाब छोड़कर झोंपड़ी में खिलना, बांस या बबूल से शेफालिका के फूलों का झड़ना, स्पर्श पाकर पाषाण का पिघलना और तिरछी नजरों से देखकर मुस्कुराना। अच्छा बच्चों, कविता की इस पंक्ति का अर्थ बताने की कोशिश कीजिए। छोड़कर तालाब मेरी झोंपड़ी में खिल रहे जलजात। क्या भावार्थ है इसका? इसका भाव है कि कोमल शरीर वाले बच्चे खेलते हुए बहुत ही आकर्षक लगते हैं। उन्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे कोई कमल का फूल तालाब में न खिलकर वहीं पर घर में खिल गया हो। अगली पंक्ति सुनिए। छू गया तुमसे कि झरने लग पड़े शेफालिका के फूल, बांस था कि बबूल। इस पंक्ति का भावार्थ क्या होगा? इसका भाव है कि बच्चों के स्पर्श में ऐसा जादू होता है कि कठोर प्रकृति और भावहीन संवेदना शून्य व्यक्तियों में भी सुख, आनंद और वात्सल्य रस का संचार कर देता है। तो बच्चों, मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि आपको इस कविता को पढ़ने और समझने में बहुत ही आनंद का अनुभव हुआ होगा। तो हमारा ये पाठ और इसका ये पहला भाग यहाँ पर पूर्ण होता है। दूसरे भाग में हम इस पाठ की दूसरी कविता फसल पढ़ेंगे। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार।